जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे आज आप makar rashi वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर के आया हुआ हूँ। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्व रखती है क्योंकि ये वीडियो आपके राशि के स्वामी शनि देव से संबंधित है सीधा सीधा। जी हाँ, शनि देव करने जा रहे हैं नक्षत्र परिवर्तन। मित्रों, मैंने आपसे हमेशा कहा है कि शनि, राहु, केतु, गुरु और मंगल, इन सभी ग्रहों से संबंधित कोई भी बदलाव बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इनका काफ़ी इफेक्ट पड़ता है हमारे जीवन पर। तो शनि देव के नक्षत्र परिवर्तन से आपके जीवन में कुछ अच्छा बदलाव आएगा कि नहीं आएगा, और कब तक यह नक्षत्र परिवर्तन रहने वाला है और कब तक इस आपको अपनी प्लानिंग इस हिसाब से कर लेनी चाहिए, ये सब जानने के लिए ये वीडियो पूरी की पूरी आप देखिए मित्रों। ये वीडियो सच में बहुत लाजवाब और मज़ेदार है और आपको मोटिवेशन से भर देगा। तो इस वीडियो में आप सभी लोग पूरी तरह से बने रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले दो आवश्यक सूचना। पहली सूचना तो ये कि ये वीडियो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। दूसरी सूचना ये कि अगर आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। देखिए मित्रों, अब आते हैं मुद्दे पर। शनि देव से संसार में कोई भी अपरिचित नहीं है। शनि देव न्याय के देवता हैं और वो आपके गलत और सही कर्मों का फल देने के लिए sade sati के रूप में आते हैं। अब फिलहाल आपकी गोचर कुंडली में शनि देव वक्री चल रहे हैं और इसी वक्री अवस्था में शनि देव अपना नक्षत्र बदलने जा रहे हैं और 3 अक्टूबर 2024 को शनिदेव राहु अपने जो है कि अपने ही प्रतिनिधि ग्रह राहु के नक्षत्र शतभिषा नक्षत्र के चतुर्थ चरण में प्रवेश कर जाएंगे, जहां पर कि वे 27 दिसंबर 2024 तक रहेंगे। अब मित्रों, शतभिषा नक्षत्र, पहले इसका मतलब समझिए। सत मतलब सौ, मतलब शतभिषा नक्षत्र का मतलब सौ प्रकार के कष्टों को दूर करने वाला नक्षत्र। अब शनिदेव अपने वक्री पीरियड में ही इसमें प्रवेश कर रहे हैं और हालांकि ये जो गोचर है ये 27 दिसंबर तक रहने वाला है और इसी बीच में 15 नवंबर को शनिदेव का वक्री पीरियड खत्म हो जाएगा, शनिदेव मार्गी हो जाएंगे।
अब यहाँ पर शनि देव शतभिषा नक्षत्र में प्रवेश कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो है कि नवांश में, जो है कि मीन नवांश में अर्थात पुष्कर नवांश में प्रवेश कर रहे हैं। अर्थात यहाँ पर शतभिषा में प्रवेश करने से एक तो राहु जागृत हो रहे हैं, दूसरा मीन शुक्र की उच्च राशि है तो यहाँ पर शुक्र भी जागृत हो रहे हैं। अब यहाँ पर कुल मिलाकर टोटल ये बता दूं कि ये जो वीडियो मैं बना रहा हूं और इसमें जो भी मैं फलादेश बताऊंगा, ये फलादेश सही साबित हो, इसके लिए आपके कुंडली में शनि, राहु और शुक्र इन तीन ग्रहों की जो है कि स्थिति अच्छी होना बहुत जरूरी है। तो मित्रों, शनि देव के इस नक्षत्र परिवर्तन का आप सभी पर क्या जो है, जो है कि प्रभाव पड़ने जा रहा है, चलिए हम जानते हैं। ठीक है मित्रों, सबसे पहली बात तो ये है कि आपके रोजगार, नौकरी, व्यवसाय, बिजनेस में जो अड़चने आ रही थी, जो बाधाएं आ रही थी, वे बाधाएं अब समाप्त होंगी। प्रेम, प्यार और रोमांस के लिए, क्योंकि ये शुक्र का जो है कि पुष्कर नवांश है, मीन नवांश है। पुष्कर का मतलब क्या होता है? पुष्प, पुष्प जैसा सुगंध, मतलब यहाँ पर आपके रोमांटिक लाइफ में एक सुगंध भर जाएगी, एक आकर्षण बढ़ जाएगा और आपका लव लाइफ बहुत ही शानदार रहने लगेगा, बशर्ते इन तीनों ग्रहों की स्थिति आपके कुंडली में अच्छी हो। संतान की तरफ से कोई बहुत बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त हो सकती है मित्रों, और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में छात्रों को खूब अच्छी सफलता मिलने वाली है, इसमें कोई डाउट नहीं है मित्रों। दूसरी बात, लॉटरी, शेयर मार्केट से जो लोग जुड़े हुए हैं उन्हें भी खूब अच्छा खासा लाभ मिलने वाला है मित्रों, लेकिन बस शनि, राहु और शुक्र की स्थिति अच्छी हो। ठीक है, इस पीरियड में आप यात्राएं बहुत करेंगे, लंबी हो चाहे लोकल यात्राएं हो, इसके लिए तो आप तैयार रहिए कि बार-बार किसी न किसी कारण से आपको यात्रा करते रहनी पड़ेगी और वो सभी यात्राएं आपकी सफल और सुखद साबित होंगी मित्रों। ठीक है, दूसरी बात, sade sati के दुष्प्रभाव में भी थोड़ी कमी आ जाएगी। शनि देव के राहु के आ, स, स, मतलब शतभिषा में, में प्रवेश करते ही, जैसे कि मैंने बताया, शतभिषा का मतलब सौ प्रकार के कष्टों को दूर करने वाला, तो यहाँ पर जो लोग हीलिंग का काम करते हैं, लोगों के कष्टों को दूर करने का काम करते हैं, हीलिंग का काम करते हैं, ज्योतिष का काम करते हैं, तंत्र मंत्र का काम करते हैं, उनके लिए भी यह गोचर बहुत ही लाजवाब होने वाला है, बहुत ही लाभदायी होने वाला है। और हाँ, चूंकि भाई देखिए sade sati चल रही है, हाँ पंद्रह नवंबर तक शनिदेव वक्री रहेंगे। ठीक है, इस पीरियड में स्वास्थ्य में प्रॉब्लम हो सकती है, कोई पुराना बीमारी आपका उभर सकता है, बैड न्यूज यही है। अर्थराइटिस की समस्या उभर सकती है, जोड़ों में दर्द की समस्या उभर सकती है। इससे जो है कि आपको जो है कि अपना बचाव करना होगा, अपनी देखभाल करनी होगी, आपको अपनी दवा लेनी होगी। तो ये थोड़ा सा सेहत के मामले में गड़बड़ है पंद्रह नवंबर तक। पंद्रह नवंबर के बाद फिर सेहत में आपको लाभ जो है कि मिलेगा, ठीक है। और शनि महाराज धन में अचानक आपके वृद्धि करना शुरू करेंगे। अचानक आपके धन कोष में वृद्धि होना शुरू हो जाएगी, पैसों की बचत होना शुरू हो जाएगी मित्रों। और राहु के एक्टिवेट होने के कारण अचानक अचानक से आपके जीवन में कुछ ऐसी अप्रत्याशित अप्रत्याशित घटनाएं घटेंगी जो कि आपको खूब ऊंचे फायदे में ले जाएंगी। मतलब मैं ऐसी घटनाओं की बात नहीं कर रहा हूं जो नकारात्मक है, कुछ ऐसी अच्छी अप्रत्याशित घटना घटेगी जिसकी आपने उम्मीद नहीं की कि अरे बाप रे कैसे हो सकता है, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था और ये देखते देखते हो गया। तो इस प्रकार से आपके साथ हो सकता है मित्रों। सरकारी विभाग से संबंधित अगर कागज पत्तर की कोई दिक्कत आ रही थी तो वो दिक्कत आपकी दूर होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप एनजीओ आप चलाते हैं, आपको फंड नहीं मिल रहे थे तो आपको फंड मिलेगा, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। और हाँ, माता की स्वास्थ्य को छोड़कर घर में सुख सुविधा साधन भरपूर मात्रा में आप इकट्ठा करेंगे, परिवार का माहौल आपका अच्छा रहेगा। बस माता की स्वास्थ्य पर थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा क्योंकि चतुर्थ भाव पर शनि की तीसरी दृष्टि है, इस कारण से मैं ऐसा बोल रहा हूं। इस बीच आप कोई नई गाड़ी ले सकते हैं या आप अपनी कोई नई फैक्ट्री भी चालू कर सकते हैं। इस दौरान कोई वृद्ध व्यक्ति गुरु के रूप में आपके जीवन में आ सकता है और जैसा कि मैंने बताया शतभिषा सौ प्रकार के आपके कष्ट यानी आपके कष्टों को वो दूर कर सकता है। ऐसे कोई अच्छे व्यक्ति के जीवन में आने की उम्मीद है। मित्रों, ये नक्षत्र परिवर्तन आपके लिए बहुत ही जबरदस्त है। बस शर्त इतना है कि शनि, राहु और शुक्र की स्थिति आपके कुंडली में अच्छी होनी चाहिए। ठीक है मित्रों, तो आज के लिए बस इतना ही। आ, मुझे आज्ञा दीजिए। जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्या का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो मित्रों, अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए, मुझे आज्ञा दीजिए। जय शिव शंकर।